Hi everyone, Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. I hope you all are doing great. आज की इस वीडियो में मैं आपको छः ऐसी कॉमन गलतियाँ बताऊंगी जो तकरीबन 98 परसेंट लोग इन गलतियों को पानी पीने से पहले करते हैं और पानी पीते हुए कर रहे होते हैं। तो इस वीडियो के थ्रू आपको ये पता चलेगा कि आपको कौन सी गलतियाँ नहीं करनी चाहिए और पानी को किस तरह इंटेक करना चाहिए। So without delay let's get started. Video start करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर दे दूं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं फ्यूचर में जो भी इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आऊँ वो आप तक पहुँच सके। So let's get started. First common mistake is drinking too much water. जब हम बहुत ज़्यादा पानी पीते हैं तो उससे हमारा ये नुकसान होता है, हमारी बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं लाइक सोडियम। अब जब हम एक्स्ट्रा पानी पियेंगे तो वो इलेक्ट्रोलाइट्स जितनी हमारी बॉडी को ज़रूरत है वो भी खारिज हो जाएंगे, वो भी लूज़ हो जाएंगे। तो हमें एक्स्ट्रा इलेक्ट्रोलाइट्स को लूज़ नहीं करना, हमारी बॉडी में कुछ इलेक्ट्रोलाइट्स का होना, कुछ सोडियम का होना भी ज़रूरी होता है ताकि हमारा ब्लड जो है वो प्रॉपर फंक्शन कर सके। लेकिन जब हम एक्स्ट्रा पानी पियेंगे तो वो हमारे सारे इलेक्ट्रोलाइट्स, सारे सोडियम को बाहर खारिज कर देगा, जो कि हमारी बॉडी में अनस्टेबिलिटी कॉज हो जाएगी। Instability of sodium in blood, यानी ब्लड में सोडियम की अनस्टेबिलिटी हो गई। इस डिसऑर्डर को हम हाइपोनेट्रीमिया कहते हैं। तो हमारे अंदर हाइपोनेट्रीमिया हो जाएगा, यानी कि सोडियम की मिकदार हमारी ब्लड में कम हो जाएगी ज़्यादा पानी पीने की वजह से। या तो एक वजह ये हो, अगर आप या तो एक्सरसाइज कर रहे हैं या आप स्वेटिंग बहुत करते हैं, यानी पसीना बहुत आता है, या फिर आप आ, कोई इलेक्ट्रोलाइट्स लेते हैं, यानी कि सोडियम सॉल्ट वगैरह का आप एक्स्ट्रा इंटेक कर रहे हैं तो, या फिर इलेक्ट्रोलाइट्स पाउडर कोई ले रहे हैं, या फिर आप कोई सी सॉल्ट इंटेक कर रहे हैं एक्स्ट्रा, जिसकी वजह से आपको ड्रिंकिंग ज़्यादा drinking water करना ज़रूरी है। बट अगर आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे, आपको ज़्यादा पसीना भी नहीं आता है और आप सी सॉल्ट भी ज़्यादा इंटेक नहीं करते हैं, तो फिर आपको एक्स्ट्रा अमाउंट में water इंटेक करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आपके ब्लड से फिर जो सोडियम लेवल है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, जो कि वो भी हमारी बॉडी के लिए ठीक नहीं है। सेकंड कॉमन मिस्टेक जो हम पानी पीते हुए करते हैं वो ये है ड्रिंकिंग टू क्विकली, यानी हम बहुत जल्दी जल्दी एक साथ पानी पी लेते हैं, एक गिलास एक साथ पी लिया। तो उससे ये होता है कि जब हम बहुत जल्दी जल्दी फोर्सली हम जब क्विकली हम water को इंटेक करते हैं, टू मच water को, तो हमारी बॉडी में सॉइलिंग क्रिएट होना स्टार्ट हो जाती है। वो सॉइलिंग क्यों क्रिएट होती है? वो इसलिए होती है क्योंकि हमारे जो सोडियम है, हमारी बॉडी में, हमारे ब्लड में जो सोडियम है वो सेल के अंदर जल्दी जल्दी जाना स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से वो सेल के अंदर चला गया और सेल के आउटसाइड जो है वो डिफिशिएंट हो गया, यानी बाहर जो है वो सोडियम की कमी हो गई सेल के, जिससे क्या होता है वो जो सेल है वो सॉइल हो जाता है और सोडियम की इम्बैलेंसिंग हो जाती है, इम्बैलेंसिंग सिचुएशन कॉज हो जाती है। एक सेल है, उसके इनसाइड सारा सोडियम चला गया, आउटसाइड उसका कोई सोडियम नहीं रहा, उसकी वजह से सेल जो है वो सॉइल हो गया। तो हमें बहुत जल्दी जल्दी बहुत सारा पानी एक साथ नहीं पीना है, क्योंकि उससे सोडियम की जो सोडियम का जो सेल लेवल है वो अनस्टेबल हो जाएगा, उसकी सिचुएशन इम्बैलेंस हो जाएगी, स्वेलिंग कॉज हो जाएगी। थर्ड कॉमन मिस्टेक जो हम पानी पीने के लिए करते हैं वो ये है ड्रिंक रॉन्ग फ्लूइड। हम ये समझते हैं कि अगर हम कोल्ड ड्रिंक्स पी रहे हैं, जूसेस पी रहे हैं या फिर कोई भी दूसरे मशरूबात पी रहे हैं तो उससे हमारी बॉडी में डिहाइड्रेशन जो हो गई है वो ख़त्म हो जाएगी, यानी हमारी बॉडी को पानी की कमी जो है वो पूरी हो जाएगी। हमारी जो थर्ड मिस्टेक होती है वो होती है ड्रिंकिंग रॉन्ग फ्लूइड। हम गर्मियों में कहते हैं कि डिहाइड्रेशन हो जाती है तो ज़्यादा पानी इंटेक करें, ठीक है। तो उस ज़्यादा पानी इंटेक करने के लिए हम क्या करते हैं, डिफरेंट जूसेस पीते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं, मशरूबात पीते हैं, डिफरेंट अदर बेवरेजेस इंटेक करते हैं कि भाई हमारी जो है वो पानी की कमी पूरी हो जाएगी। लेकिन ये हमारी सबसे बड़ी गलती होती है क्योंकि पानी की जो कमी है हमारी बॉडी में जो डिहाइड्रेशन हो गई है उसको पूरा सिर्फ water ही कर सकता है। अदर रॉन्ग फ्लूइड्स वो हमारी कमी को पूरा नहीं कर सकते क्योंकि उसके साथ हमारे एक्स्ट्रा टू मच शुगर भी इंटेक हो रही है। तो ये हमारी सबसे मेन और कॉमन गलती है कि हम पानी जो प्योर पानी है वो पीने के बजाय हम अदर फ्लूइड्स इंटेक कर रहे होते हैं, लाइक कॉफ़ी हो गई, अल्कोहल हो गया, सोडा ड्रिंक्स वगैरह हो गई। तो हमें उससे अवॉइड करना है, हमें नेचुरल प्योर water इंटेक करना है अपनी डिहाइड्रेशन को ख़त्म करने के लिए, अपनी हाइड्रेशन को फुलफ़िल करने के लिए, अपनी बॉडी को water प्रोवाइड करने के लिए। जो हमारी बॉडी को मेन water की ज़रूरत है वो प्योर water ही पूरा कर सकता है, अदर रॉन्ग फ्लूइड्स पूरा नहीं कर सकते। फोर्थ कॉमन मिस्टेक और सबसे बड़ी मिस्टेक जो हम करते हैं, ड्रिंकिंग वाइल ईटिंग। जब हम खाना खा रहे होते हैं उसी दौरान हम पानी का इंटेक भी ज़्यादा से ज़्यादा कर रहे होते हैं, जो कि सबसे बड़ी डेंजरस अलार्मिंग है। ये हमारी बॉडी के साथ हम बहुत ज़्यादा जुल्म करते हैं एक तरह का, हम अपने मैदे के साथ एक तरह का जुल्म करते हैं कि हम खाना खाते हुए ज़्यादा पानी पीते हैं, क्योंकि उससे ये होता है कि जब हम खाना खाते हुए पानी ज़्यादा पीते हैं तो हमारी जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, जो हमारा स्टमक है, वो ये एबिलिटी खो देता है कि वो किसी भी न्यूट्रिएंट को डाइजेस्ट कर सके। लाइक प्रोटीन जो है वो डाइजेस्ट नहीं होगा अगर हम ज़्यादा पानी पी रहे हैं साथ में, ठीक है। इसके अलावा हमारा जो एसिड रिफ्लक्स है, यानी जो हमारे मैदे की दीवारें जो एसिड कॉज करता है, एसिड प्रोड्यूस करता है उसको हज़म करने के लिए खाने को, तो वो डिस्टर्ब हो जाएगा, हमारा एसिड रिफ्लक्स हो जाएगा। ड्यूरिंग ईटिंग हमारा स्टमक एसिड प्रोड्यूस करता है, डिफरेंट एसिड को प्रोड्यूस करता है ताकि डाइजेस्ट हो सके वो खाना। लेकिन जब हम पानी को पियेंगे साथ में, ज़्यादा पानी पियेंगे साथ में, तो वो एसिड प्रॉपर तरीके से प्रोड्यूस नहीं हो पाएगा और एसिड रिफ्लक्स जो है वो इम्बैलेंस हो जाएगा। तो हमें अवॉइड करना होगा ड्यूरिंग ईटिंग water को इंटेक करना। हम ऐसे कर सकते हैं कि खाने से आधा घंटा पहले इंटेक कर लें या खाने के आधे घंटे बाद, ताकि हमारा जो स्टमक है उसका एसिड रिफ्लक्स डिस्टर्ब ना हो। फिफ्थ कॉमन मिस्टेक जो हम water पीते हुए करते हैं वो ये है ड्रिंकिंग कोल्ड water. बहुत ज़्यादा ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। उससे ये होता है कि जो हमारी वेगस नर्व है वो इनहिबिट हो जाती हैं, वो उसको रोक देता है, स्लो डाउन कर देता है वेगस नर्व को, वेगस नर्व क्या करती हैं, डाइजेशन में हेल्प करती हैं, हज़म करने में हेल्प करती हैं। तो ज़्यादा ठंडा पानी जो है वो हमारी जो वेगस नर्व है उसको स्लो डाउन कर देगा, जिससे क्या होगा, हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, हमारा जो स्टमक है वो बहुत वीक हो जाएगा और ब्लोटिंग होना स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर जिसका ऑलरेडी डाइजेस्टिव सिस्टम वीक है तो उसको कोल्ड water से अवॉइड करना है, बहुत ज़्यादा ठंडा पानी नहीं पीना है। Last but not least common mistake is drinking tap water. ये तकरीबन हम तमाम लोग ही ये गलती कर रहे होते हैं कि हम नल का नॉर्मल जो पानी होता है वो ज़्यादा इंटेक वो कर रहे होते हैं। टैप water का नुकसान ये है कि इसके अंदर एक केमिकल कंपाउंड होता है जो एनवायरमेंटल पॉल्यूशन की वजह से आता है, जो कि नैनो साइज़ ऑफ प्लास्टिक्स होते हैं, जिसका नाम है ग्लाइफोसेट। ये एक ऐसा केमिकल कंपाउंड है जो हमारे ब्रेन को डिस्ट्रॉय करेगा, हमारे ब्रेन फंक्शन को ख़राब करेगा और हमारे हार्मोन्स को इम्बैलेंस करेगा और जो एक मेल हार्मोन होता है एस्ट्रोजन उसको इफ़ेक्ट करेगा। तो हमें टैप water से अवॉइड करना होगा ताकि हमारी बॉडी में ग्लाइफोसेट नाम का केमिकल कंपाउंड जो पॉल्यूशन की वजह से, जो फैक्ट्री की वजह से आ गया है, यानी कि जो फैक्ट्रीज़ होती हैं, जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं, उधर से जो केमिकल हार्श केमिकल आ रहे होते हैं, ये ग्लाइफोसेट उसको ख़राब कर रहा होता है टैप water को, जो कि हमारी बॉडी में जा रहा होता है अगर हम टैप water इंटेक करते हैं। इस केमिकल ग्लाइफोसेट के अलावा भी जो टैप water होता है वो प्रिटी टॉक्सिक होता है, यानी कि इसके अंदर पांच ऐसे केमिकल कंपाउंड्स होते हैं, पांच ऐसे केमिकल होते हैं जो हमारी बॉडी में जाकर कैंसर कॉजिंग एज एजेंट कॉज करते हैं, यानी कि कैंसर हो सकता है अगर हम अपनी डाइट में टैप water का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो कैंसर कॉज होने की एक बड़ी वजह ये भी है कि हम टैप water को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे होते हैं, नल का पानी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे होते हैं। उन पांच केमिकल कंपाउंड का नेम है ब्रोमो डाइक्लोरोमीथेन, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा प्रोड्यूस करने वाला, कैंसर प्रोड्यूस करने वाला केमिकल एजेंट है, chloroform, haloacetic acid, nitrate and T T H M. ये पांच ऐसे केमिकल कंपाउंड्स हैं जो टॉक्सिक होता है ये water इन पांच केमिकल कंपाउंड से। तो हमें ये करना है कि हमें टैप water से अवॉइड करना है ताकि हम इन तमाम केमिकल कंपाउंड से बच सकें, हमारी बॉडी में जाकर ये chemical compound cancer causing agent ना कॉज कर सकें और हमारे हार्मोन्स और ब्रेन फंक्शन को डिस्ट्रॉय ना कर सके। So all of these are six common mistakes जो कि हम पानी पीते हुए कर रहे होते हैं, तो हमें इससे अवॉइड करना है। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव रही होगी, हेल्पफुल रही होगी। Thanks for watching this video. Don't forget to subscribe my channel, hit the bell icon, like this video and share with your all friends. Allah Hafiz.